हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का मेरे channel C T E T and T E T preparation में। कैंप लगाकर शिक्षक बहाली करने की मांग, अभ्यर्थी के द्वारा लगातार कैंप लगाकर शिक्षक बहाली करने की मांग की जा रही है। न्यूज़पेपर में भी कई बार आ चुका है कि कैंप लगाकर बहाली की जाएगी, लेकिन अब तक इसका कोई भी ऑफिशियल लेटर जारी नहीं हुआ है, जिसको लेकर C T E T B T E T pass अभ्यर्थी बार बार कैंप लगाकर शिक्षक बहाली की मांग कर रहे हैं। तो आइए पूरी न्यूज़ को देखते हैं। जयपुर क्षेत्र के लगभग 40 से भी अधिक युवा बी टी ई टी व सी टी ई टी की डिग्री प्राप्त कर बैठे हैं। उक्त अभ्यर्थियों ने बिहार प्रारंभिक शिक्षक नियोजन के लिए आवेदन भी किया है। ये जयपुर क्षेत्र के लगभग चालीस से अधिक जो अभ्यर्थी हैं, सो कोई बी टी ई टी तो कोई सी टी ई टी पास करके बैठे हुए हैं। और जो अभी नियोजन प्रक्रिया चल रही है, इस नियोजन प्रक्रिया में लोग आवेदन भी किए हैं, लेकिन क्षेत्र में सीएम के संभावित कार्यक्रम को लेकर रविवार को मुर्गी चौक पर अभ्यर्थियों ने एक बैठक भी किया, जिसमें सर्वसम्मति से सीएम नीतीश कुमार को एक सामूहिक ज्ञापन भी सौंपने का निर्णय लिया गया है। और उस क्षेत्र में शायद सीएम जाने वाले हैं, तो उसको लेकर एक बैठक की गई है, जिसमें सारे अभ्यर्थियों की सर्वसम्मति से सीएम नीतीश कुमार को एक सामूहिक रूप से ज्ञापन भी ये लोग सौंपेंगे कैंप के लिए। अभ्यर्थियों ने जदयू प्रखंड अध्यक्ष लक्ष्मीकांत यादव के माध्यम से सीएम को ज्ञापन सौंपने का निर्णय लिया है। और सीएम को जो ज्ञापन सौंपेंगे ये लक्ष्मीकांत यादव हैं, इनके माध्यम से ये जदयू प्रखंड के, उस प्रखंड के अध्यक्ष है जदयू के, तो उन्हीं के माध्यम से ये लोग ज्ञापन सौंपेंगे। इस मौके पर समाज सेवी अनिल कुमार उर्फ मुन्ना यादव, जदयू महासचिव भोला यादव, अभ्यर्थी ललन कुमार, धनंजय कुमार, नीरज कुमार, मुकेश यादव, चंद्रशेखर कुमार, पप्पू कुमार, गौतम कुमार, संतोष कुमार, सागर कुमार, अजय कुमार, मनोज कुमार, अवधेश कुमार, ये सब मौजूद थे। तो ये सब शिक्षक बहाली में आवेदन किए हैं और कैंप की मांग कर रहे हैं। कैंप का मांग बार बार अलग अलग क्षेत्रों से अभ्यर्थियों के द्वारा किया जा रहा है। तो आगे देखना है कि होता क्या है, क्या इन लोगों की मांग मानी जाती है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। जैसे ही कोई नया अपडेट आता है तो उससे भी मैं आप लोगों को अपडेट करूंगी। तो जो भी लोग चैनल पे नए हैं या पहली बार मेरे वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी मेरा कोई भी नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।